दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे फरवरी 2024 राशिफल के बारे में, करियर राशिफल के बारे में। मेष से लेकर मीन पर्यंत 12 राशियों का राशिफल आज जानेंगे कि आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार की स्थिति किस प्रकार की रहने वाली है। आपके करियर, जॉब इत्यादि को लेकर के सब कुछ बताने वाले हैं, आपकी हेल्थ, आपका स्वास्थ्य सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन आपको पता होना चाहिए हमारा लव राशिफल अलग मिलता है, यानी लव लाइफ के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए, मैरिड लाइफ के लिए अलग जानकारी देते हैं। उसका चैनल का नाम है lovetipswithatulji. तो वहाँ पर आपको अलग-अलग 12 वीडियो मिल चुकी हैं अपनी अपनी राशि की, जाकर के देख सकते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार की, यानी कि करियर राशिफल फरवरी 2024। आइए जानते हैं कि किस प्रकार का रहेगा फरवरी का महीना आपके करियर के दृष्टिकोण से। सबसे पहले आपको बताते हैं गोचर का हाल। गोचर में ग्रहों के कौन-कौन से परिवर्तन होंगे फरवरी के महीने में, उन परिवर्तनों के आधार पर आपकी लाइफ में जो परिवर्तन होंगे वो आपको बताएंगे। तो सबसे पहले 1 फरवरी को परिवर्तन करेंगे, मकर राशि में बुध का प्रवेश होगा। 20 फरवरी को फिर से बुध जो है कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। 5 फरवरी को मकर में मंगल जाएंगे और 12 फरवरी को मकर में शुक्र का प्रवेश होगा और 13 फरवरी को कुंभ में सूर्य का प्रवेश होगा। ये जो परिवर्तन है गोचर में, ये आपकी लाइफ, आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार सबको प्रभावित करने वाले हैं। तो किस प्रकार का प्रभाव रहेगा और किस प्रकार से आपका ये महीना जाने वाला है, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में सबसे पहली राशि मेष राशि के मेष राशि के बारे में। एक बात और बता दें, यह राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार है, उसी के अनुसार इस राशिफल को देखें व सुनें। सबसे पहले मेष राशि की बात करते हैं। मेष राशि वालों, आपके लिए देखा जाए तो ये गोचर बहुत ज़्यादा कुछ दिखा रहा है। खास करके शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका पढ़ाई में बहुत मन लगेगा और एक सकारात्मकता आएगी। आपको लोग गाइड करने वाले, आपकी केयर करने वाले भी बढ़ेंगे और आपके पेरेंट्स का आपको सहयोग बहुत मिलेगा। पढ़ाई में मन लगेगा। अगर कोई परीक्षा होती है तो उसमें बहुत अच्छी सफलता आप प्राप्त करने वाले हैं। और अधिक मात्रा में सूर्य की स्थितियां आपकी हेल्थ को भी, सूर्य की स्थिति बहुत ज़्यादा आपकी हेल्थ को भी प्रभावित करेगी। तो यहाँ पर आपके केतु वहाँ पर बैठे हैं षष्ठम भाव में और षष्ठेश आपके बुध बनते हैं। बुध का जो गोचर है वो मकर और कुंभ में रहेगा। तो ये जो स्थिति है जब तक दसम में रहेंगे और फिर एकादश में जाएंगे तो बहुत ज़्यादा आपके हेल्थ में लाभ देखने को मिलने वाला है। बुध मंगल के साथ में, सूर्य के साथ में जब तक रहेंगे उस हिसाब से देखा जाए तो थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, लेकिन शनि के साथ जाकर के बहुत अच्छी स्थिति आपकी हेल्थ की बना देंगे। अगर कोई ऑपरेशन इत्यादि आप करना चाहते हैं या कोई कोई सर्जरी इत्यादि करवाना चाह रहे हैं तो उसके लिए बेस्ट टाइम रहेगा 20 फरवरी के बाद का।
आपके कर्ज निवृत्ति के भी योग बन रहे हैं। अगर आप कर्ज में डूबे हैं तो कर्ज आप चुका पाएंगे। अगर आपको लोन चाहिए तो आसानी से मिल जाएगा। केतु वहां बैठे हैं तब तक कर्ज की चिंता मत करिएगा, आपको आसानी से कहीं से भी धन मिल जाएगा, आपकी व्यवस्था बन जाएगी। और अधिक मात्रा में यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा कि किसी को भी इस महीने आपको सलाह नहीं देनी और ख़ास करके बिन मांगे सलाह नहीं देनी है। इससे आपका मन परेशान होगा और सामने वाला आपको हर्ट कर देगा, आपकी बात को काट देगा। आपके मैरिड लाइफ के बारे में जानना है तो वहाँ पर देख सकते हैं लव राशिफल में, लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि आपके विवाह के योग बृहस्पति बृहस्पति ने बना रखे हैं, देवगुरु बृहस्पति ने, और इस हिसाब से आपके विवाह के प्रबल योग चल रहे हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर एक स्थिति शुक्र जो कि आपके सप्तमेश बनते हैं वो गोचर करेंगे मकर राशि में 12 फरवरी से, तो यहाँ पर ये स्थिति बन सकती है कि आपको कोई ऐसा व्यक्ति मैरिज के लिए मिल जाए जो आपके सेम फील्ड का हो, यानी कि कार्यक्षेत्र सेम हो, ऐसा व्यक्ति का कोई रिश्ता आ जाए, ऐसी संभावना भी बनती है 12 फरवरी के बाद में। आपके पार्टनरशिप का व्यापार बहुत अच्छा चलेगा। पार्टनरशिप के व्यापार के दृष्टिकोण से ये महीना बहुत ही शुभ रहेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम में बहुत तरक्की मिलेगी। और अगर आप डॉक्यूमेंट रिलेटेड कोई काम आपका अटका हुआ था, विदेश से संबंधित कोई काम अटका हुआ था, तो वो पूरा हो जाएगा। सट्टा लॉटरी इत्यादि से बचें। ये महीना आपके लिए सट्टा लॉटरी में पैसा धन गवा सकते हैं और जल्दबाजी से बचें। बहुत ज़्यादा आपका 5 फरवरी के बाद में ईगो बढ़ जाएगा, वो एक प्रॉब्लम होगी। लेकिन कार्य क्षेत्र में आपकी मेहनत और फोकस आपका बढ़ेगा और इससे आपके कार्य क्षेत्र में आपकी ग्रोथ बढ़ने वाली है। आपके करियर में प्रमोशन हो सकता है, बॉस का अधिक सहयोग भी आपको प्राप्त होने वाला है और अधिक आपको मतलब हायर अथॉरिटी वाले लोग सपोर्ट करने वाले हैं, वो स्थिति भी बनने वाली है। और भाग्य का आपको अधिक मात्रा में सपोर्ट देखने को मिल ही रहा है। ये बहुत ही अच्छा शुभ योग है। तो ये फरवरी का महीना आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार को लेकर के बहुत अच्छा है। लेकिन खास करके अगर आप ज्वेलर इत्यादि हैं उसका व्यापार करते हैं, ब्यूटी पार्लर का व्यापार करते हैं या फिर होटल इंडस्ट्री से संबंधित काम करते हैं या होटल इत्यादि का व्यापार करते हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा लाभ आपकी स्थिति, लाभ की स्थिति बन रही है। 5 फरवरी के बाद में आपके मकान खरीदने का योग बन रहा है, मकान बनाने का योग बन रहा है। अगर बिल्डर हैं तो सबसे श्रेष्ठ महीना आपके लिए यही महीना रहने वाला है। प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं तो सबसे श्रेष्ठ महीना फरवरी का रहने वाला है। यानी कि आप अगर कंस्ट्रक्शन से संबंधित कोई भी काम करते हैं वहाँ पर आपको अधिक मात्रा में लाभ मिलने वाला है। अगर आप कमीशन का भी काम करते हैं, रॉ मटेरियल इत्यादि इनका, तो आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। जो भी मटेरियल होते हैं ये जो मकान बनाने से संबंधित होते हैं, चाहे वो आपका पत्थर का व्यापार है, टाइल्स का व्यापार है, उसमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलने वाला है। तो इस प्रकार की स्थिति आपके फरवरी की रहने वाली है।
अगर विदेश से संबंधित जॉब है तो प्रमोशन की स्थिति या फिर सैलरी बढ़ने की स्थिति प्रबल है, ये स्थिति है। अगर सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं तो थोड़ा स्ट्रगल ज़्यादा करना पड़ेगा, लेकिन लोगों का सपोर्ट मिलेगा। जैसा कि मैंने कहा, हायर अथॉरिटी आपको सपोर्ट करेंगी, तो अगर कोई संपर्क में है तो उसके सपोर्ट से आपको जॉब मिल सकती है, ये स्थिति है। अब बात करते हैं दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि वालों, आपके लिए शिक्षा की स्थिति थोड़ी सी खराब रहेगी, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, मन अशांत रहेगा और अजीब अजीब ख्याल आएंगे। कंफ्यूजन, नेगेटिविटी राहु की वजह से यहाँ पर देखी जा सकती है। लेकिन उसके अतिरिक्त भी यहाँ पर जो विशेष स्थितियाँ बन रही हैं कि आपके पंचमेश बुध का जो गोचर है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हायर एजुकेशन के लिए कोई निर्णय लेने के लिए बार-बार आपका मन करेगा। बुध आपको इस तरीके से आपकी प्लानिंग को बनाएंगे या इस तरीके के आपके मन में प्लानिंग बनेगी। तो मेरा यहाँ पर कहना रहेगा कि हायर एजुकेशन को लेकर के कोई जल्दबाजी ना करें। कोई बड़ा निर्णय अगर लेना है तो जल्दबाजी से बिल्कुल ना लें, और अगर लेना ही है निर्णय आपको तो 12 फरवरी से पहले पहले ले लीजिए, उसके बाद में दिक्कतें बढ़ जाएंगी। आपको संतान से बहुत ही ज़्यादा कष्ट मिलेगा, संतान से संबंधित प्रॉब्लम से भी आप परेशान रहेंगे इस महीने, और अगर नेत्र संबंधित कोई परेशानी आपकी चल रही तो वो परेशानी बढ़ सकती है। हेल्थ वैसे आपकी ठीक है, लेकिन विशेष रूप से बाहर के खाने पीने से बचें, और स्किन से संबंधित प्रॉब्लम अगर आपको अक्सर हो जाती तो इस महीने आपको विशेष सावधान रहना होगा। आपको व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत लाभ देखने को मिलेगा। ये महीना आपके खास करके प्रॉपर्टी के काम में बहुत लाभ देखने को मिलेगा, और मंडी से संबंधित काम है तो वहाँ पर भी विशेष रूप से आपको धन लाभ होने वाला है। अगर केमिकल से संबंधित आपका कार्य व्यापार है तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छी स्थिति बन रही है, और आईटी सेक्टर या फिर इंजीनियरिंग लाइन से संबंधित आपका काम है तो वहाँ पर भी आपको बहुत ज़्यादा, या टेक्निकल फील्ड है वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा लाभ की स्थिति देखने को मिलेगी। 13 फरवरी के बाद में आपके सरकारी जॉब लगने के अधिक चांसेस बनते हैं, यानी कि खास करके पुलिस विभाग में या फिर अधिकारी रैंक पे भी हैं वहाँ पर भी प्रमोशन के चांसेस हैं। पुलिस विभाग में कोई जॉब लग जाए, जैसे कि अगर अभी कांस्टेबल इत्यादि की भर्ती निकली है उसमें कुछ अगर हो रहा है तो उसमें हो जाए आपका, ऐसी स्थिति बहुत ज़्यादा प्रबल बन रही है। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि आपके अगर किसी भी प्रकार से कोई कार्य अटके हुए हैं तो उसमें क्या होगा। खास करके कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य अटके हैं तो उसमें आप परेशान होंगे और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होगा। तो आपको इस चीज़ का विशेष ख्याल रखना है, किसी भी प्रकार से जल्दबाजी नहीं करनी है, जल्दबाजी में काम बिगड़ सकता है।
लाभ की स्थिति विदेश से संबंधित काफ़ी मात्रा में है और रेस्टोरेंट अगर इत्यादि आप चलाते हैं विदेश में या फूड डिलीवरी इत्यादि का काम भी करते हैं विदेश में, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा आपकी लाभ की स्थितियाँ बनने वाली हैं। अगर आप सरकारी जॉब में भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में हैं तो वहाँ पर आपको बड़ी उपलब्धि हासिल होने वाली है, ये स्थिति है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, आपके शिक्षा की स्थितियाँ बहुत बेहतर हैं, पढ़ाई में मन लगेगा और कोई बड़ी उपलब्धि आपको हासिल होगी। माता पिता पेरेंट्स का आप मान सम्मान बढ़ाने वाले हैं। अधिक मात्रा में यहाँ पर स्थिति बनने वाली है कि आप अपनी लाइफ में कुछ बेहतर कर जाएंगे और अपने करियर की लाइन आप सीधी कर पाएंगे। आपकी ग्रोथ बढ़ने वाली है और आपका स्वास्थ्य भी बेहतर रहेगा। इस दौरान आपको एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि लोगों से बहस करने से बचना है और ओवर थिंकिंग की परेशानी हो सकती है, तो आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर सकते हैं। मंगल की स्थिति इस प्रकार की है कि आपको रिसर्च के फील्ड में बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा और किसी भी प्रकार से आप ज़्यादातर उन लोगों से बात न करें जो आपके अनजान लोग हैं या पड़ोसियों से खास करके ज़्यादा बातचीत ना करें। आप अगर ऑफिस में भी अपने कलीग को बहुत ज़्यादा सलाह इत्यादि ना दें, क्योंकि इससे आप दोनों के बीच में संबंध खराब हो सकते हैं। आपकी वाणी थोड़ी सी कर्कश हो सकती है या फिर मुंहफट स्वभाव की वजह से थोड़ा परेशान आप हो सकते हैं। आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छी स्थितियां पार्टनरशिप के व्यापार में बन रही हैं। हेल्थ आपकी बहुत अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको ओवर थिंकिंग, एंजाइटी इत्यादि जल्दी हो जाएगी और होपलेस होना या बहुत जल्दी उम्मीद खो देना वो चीज़ें होंगी, तो घबरा जाना वो स्थिति बनेगी, तो इससे आपको बचना है। यात्रा के योग बन रहे हैं, विदेश यात्रा हो सकती है, विदेश से रुके हुए कार्य आपके पूरे होंगे, विदेश जाना आपका सफल हो पाएगा और जिस काम के लिए विदेश जाना चाहते हैं वो काम बन पाएगा। अधिक मात्रा में यहाँ पे प्रमोशन के चांसेस हैं और भाग्य का साथ तो आपको निरंतर मिलेगा। माता पिता के साथ में बनाकर रखनी होगी, अगर किसी प्रकार से संबंध खराब चल रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा खराब होने की स्थिति बन रही है। आपके कार्यक्षेत्र में, आपके ऑफिस में आपके बॉस सब कुछ आपको सपोर्ट करेंगे, लेकिन आपके आपके सहयोगियों से उतना सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा। जलने वाले, चिढ़ने वाले लोग बहुत हो जाएंगे और आपके विवाह की स्थितियां इस महीने प्रबल रूप से बन रही हैं। कोई सुंदर व्यक्ति या फिर आपके फील्ड से संबंधित व्यक्ति आपको मिल सकता है और विशेष रूप से ऐसा व्यक्ति अगर आप व्यापार करते हैं तो आपको कोई बिजनेस पार्टनर ही आपको मिल जाए, वो भी स्थिति बन रही है। आपको करियर में खास करके अगर आपका करियर व्यापार से संबंधित है, अपना कोई बिजनेस खोलना चाहते हैं, नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, उसके हिसाब से बहुत अच्छा है। और अगर आपका करियर फाइनेंस के फील्ड में है तो वहाँ पर स्थिति बहुत बेहतर है, लेकिन अन्य क्षेत्रों में इतनी स्थिति अच्छी नहीं है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की।
कर्क राशि वालों, आपकी शिक्षा की स्थितियाँ थोड़ी सी खराब रहेंगी, मन अशांत रहेगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, स्वास्थ्य में बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति बनेगी, लेकिन अपने इमोशंस पे थोड़ा सा काबू रखें क्योंकि इमोशंस आप पर हावी हो सकते हैं। और आपकी हेल्थ को लेकर के आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। वैसे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बाहर के खाने पीने से आपको फिर भी बचना चाहिए। पार्टनरशिप के व्यापार में लाभ होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के व्यापार में बहुत तकलीफें आएंगी, बहुत ज़्यादा मुसीबतें बन सकती हैं। अगर वाहन क्रय विक्रय का काम करते हैं तो भी तकलीफ हो सकती है और अपने एटीट्यूड की वजह से बहुत बड़ी गलतियां करेंगे इस महीने में। करियर को लेकर के आपको लाभ मिलेगा। अगर आप पुलिस विभाग इत्यादि में हैं तो वहाँ पर आपको विशेष रूप से लाभ मिलेगा। अगर आप सरकारी जॉब के लिए प्रयासरत हैं और पुलिस विभाग से संबंधित है तो वहाँ पर आपको जॉब मिल जाएगी। अच्छी स्थिति, सफलता की स्थिति बन रही है। भाग्य का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन कार्य थोड़े मंद गति से चल सकते हैं, उससे थोड़ी परेशानी हो सकती है। अगर विदेश जाना चाहते हैं तो विदेश जाना आपका सफल रहेगा और विदेश से रुके हुए कार्य आपके पूरे हो जाएंगे। शत्रुओं से सावधान रहें, शत्रु आप पर हावी होने की कोशिश करेंगे, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, आपके लिए देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन स्थिति है। शिक्षा की स्थिति बहुत बेहतर है। हायर एजुकेशन के लिए कोई निर्णय लेना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा समय रहेगा। और अधिक मात्रा में आपके अगर कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई कार्य रुके हुए हैं वो आपके बहुत तेज़ी से दौड़ेंगे और कई केस में तो आप विजय प्राप्त करने वाले हैं। आपके लिए अधिक मात्रा में शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के योग बन रहे हैं। उसके साथ साथ कर्ज मुक्त हो सकते हैं, लेकिन अगर किसी को कर्ज दिया तो वो व्यक्ति दुश्मन बन जाएगा, इसलिए इस महीने किसी को कर्ज नहीं देना है। हेल्थ आपकी बहुत ही ज़्यादा बेहतर रहेगी, लेकिन अगर आपको आपका बीपी हाई जल्दी हो जाता है तो विशेष सावधान रहना है। ऐसे लोगों से बहस नहीं करनी और किसी भी प्रकार से आपको ऐसी खबरें नहीं सुननी जिससे आपका बीपी हाई हो। तो बीपी से संबंधित प्रॉब्लम है तो वहाँ पर दिक्कत है। आपके सरकारी जॉब के योग बन रहे हैं और प्रमोशन के चांसेस बन रहे हैं। व्यापार में लाभ तो है ही है, खास करके प्रॉपर्टी से संबंधित काम में विशेष लाभ होने वाला है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, आपके शिक्षा की स्थिति सामान्य रहेगी, आपकी स्वास्थ्य की स्थिति भी सामान्य ही रहने वाली है, लेकिन आपको कर्ज इत्यादि लेने से बचना है और ओवर थिंकिंग बहुत ज़्यादा आप करने वाले हैं। फरवरी के महीने में 13 से 18 फरवरी कोई बड़ी उपलब्धि आपको हासिल होगी, कई बड़ी इच्छाएं आपकी पूरी हो सकती हैं। पार्टनरशिप के व्यापार में लाभ मिलेगा और व्यापार में भी आपको बहुत अपने अपने खुद के व्यापार और पैतृक व्यापार में बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलने वाला है। अगर होटल से संबंधित, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित कोई व्यापार है, केमिकल से संबंधित कोई व्यापार है, वहाँ पर आपको विशेष रूप से धन लाभ की स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। कई महत्वाकांक्षाएं, इच्छाएं आपकी पूरी होने वाली हैं। विदेश जाने का सपना भी आपका पूरा हो सकता है।
लोगों से बहस करते हुए आपको थोड़ा बचना चाहिए और ख़ास करके अगर आप लॉ के फील्ड में हैं तो आपको विशेष लाभ देखने को मिलेगा। वकील जज हैं तो वहाँ पर विशेष लाभ की स्थितियाँ बनने वाली हैं और अगर कमीशन से संबंधित काम करते हैं तो आपकी स्थिति बहुत बेहतर होने वाली है। प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करते हैं वहाँ पर स्थिति बहुत ज़्यादा बेहतरीन स्थिति दिख रही है, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तो तुला राशि वालों, आपके लिए विशेष स्थितियां यहाँ पर शिक्षा की दिखाई देती हैं। शिक्षा की स्थिति बहुत ही विशेष बन रही है। शिक्षा में आपको बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा, पढ़ाई में मन बहुत ज़्यादा लगने वाला है और आपकी हायर एजुकेशन का आपका मन कर सकता है और कोई बड़ा निर्णय आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। संतान से बड़ा सपोर्ट देखने को मिलेगा और संतान आपकी कोई बड़ी उपलब्धि हासिल करे तो मन में प्रसन्नता होगी। बहुत बड़ी उपलब्धि संतान के द्वारा देखी जा सकती है। हालांकि आपको थोड़ा सा अगर नसों से संबंधित जोड़ों जोड़ों का दर्द इत्यादि या नेत्र संबंधित कोई पीड़ा है, कोई दिक्कत है तो वो बढ़ने वाली है, तो उसमें विशेष रूप से आपको केयर करनी चाहिए अपनी। और शत्रु विवाद भी बढ़ने वाले हैं और थोड़ा सा आपका स्ट्रेस बढ़ाने की भी कोशिश करेंगे लोग, तो षड्यंत्रकारी लोगों से भी बचना चाहिए। आपके मैरिज के योग बन रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपकी मैरिज में बहुत सारी बाधाएं आ रही हैं, उसके लिए आपको ज़रूर अपना कुंडली विश्लेषण कराना चाहिए, क्योंकि मैरिज को लेकर के बहुत ज़्यादा डिले की स्थिति शनिदेव ने काफ़ी हद तक बना के रखी है। और उसके अतिरिक्त यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम, फाइनेंस से संबंधित काम आपका बहुत ज़्यादा लाभकारी है और शेयर मार्केट में अचानक से बहुत बड़ा लाभ आपको देखने को मिलने वाला है। अगर आपने बहुत दिनों से किसी शेयर में इन्वेस्ट किया था तो आपका वहाँ पर स्टॉक बढ़ने वाला है, बहुत ज़्यादा आपकी इनकम वहाँ पे बढ़ने वाली है, आपकी ग्रोथ बढ़ने वाली है। प्रमोशन के अधिक चांसेस बनते हैं और अगर आप प्राइवेट जॉब में भी आप प्रयासरत हैं तो वहाँ पर भी आपकी जॉब लग सकती है, खास करके मीडिया लाइन या राइटिंग के क्षेत्र में आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी। आप अगर सिनेमा के क्षेत्र में भी वहाँ पर भी आपको अधिक मात्रा में लाभ की स्थितियाँ देखने को मिलेंगी, लेकिन विपरीत व्यक्ति से सावधान रहने की कोशिश करिएगा। विदेश से संबंधित लाभ है और व्यापार में भी आपको विशेष रूप से लाभ देखने को मिलेगा। कपड़ों के व्यापार में और ब्यूटी पार्लर के संबंधित काम में या मेकअप आर्टिस्ट हैं तो वहाँ पर विशेष लाभ देखने को मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, आपका बहुत ही ज़्यादा शिक्षा में मन नहीं लगेगा, पढ़ाई से मन हट जाएगा, कई गलत निर्णय भी लेंगे और सबसे ज़्यादा अपनी लाइफ में बहुत दुखी होंगे, लो फील करेंगे। हो सकता है परीक्षा में फेल हो जाएं। अगर कोई सरकारी जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपका वहाँ पे भी बहुत बुरी स्थिति हो जाए, या मैं यही कहूँ कि नेगेटिव चीज़ें हैं। हालांकि आपकी हेल्थ में कुछ हद तक आपके सुधार देखने को मिलेगा, लेकिन अगर लापरवाही करेंगे और नियम से नहीं चलेंगे और इलाज में लापरवाही कर रहे हैं तो वहाँ पर दिक्कत हो सकती है। लेकिन आपकी हेल्थ में खास करके आपके मोटापा इत्यादि में या फिर किसी प्रकार की लीवर से संबंधित प्रॉब्लम आपको परेशान कर रही है, पाचन तंत्र में प्रॉब्लम है, इसलिए विशेष ख्याल रखिएगा अपनी बहुत ज़्यादा आलस और बहुत ज़्यादा कंफर्ट जोन में शिफ्ट होने से बचिएगा। अनकंफर्टेबल अपने आप, आपको करेंगे तो बहुत ज़्यादा उसमें आपको लाभ देखने को मिलेगा। आपके यहाँ पर विशेष धन लाभ के योग बन रहे हैं, अचानक से आपको धन लाभ की स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। लेकिन आप मेडिकल से संबंधित काम करते हैं, वहाँ पर धन लाभ की स्थितियाँ हैं आपको, वहाँ पर धन लाभ की स्थितियाँ देखने को मिलेंगी। अन्य क्षेत्रों में इतना ज़्यादा लाभ की स्थिति नहीं है। मेडिसिन से संबंधित काम करते हैं वहाँ पर लाभ की स्थिति देखने को मिलेगी। और अधिक मात्रा में आपकी प्रॉपर्टी से संबंधित काम बहुत अच्छा चलने वाला है, तो प्रॉपर्टी सेल इत्यादि करते हैं तो वहाँ पर विशेष धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है। ट्रांसफ़र आपका हो सकता है और वो ट्रांसफ़र आपको बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न कर देगा, बहुत अच्छी जगह पे होगा। हालांकि यहाँ पे एक प्रॉब्लम है आपके करियर में, अगर आपने किसी प्रकार से, खास करके अगर आप ऐसे सरकारी क्षेत्र में हैं, वहाँ पे रिश्वत रिश्वत ले ली थी, इस महीने नहीं पहले ले ली थी, तो वो उस पर इंक्वायरी बैठ सकती है, तो वो मुसीबतें आपकी बन सकती हैं। इस महीने में आपके कई सपने भी पूरे होने वाले हैं, कई अच्छी स्थितियां भी देखने को मिलने वाली हैं, तो ये स्थिति है। व्यापार में आपको लाभ देखने को मिलेगा और विदेश से संबंधित व्यापार है तो विशेष रूप से लाभ देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, शिक्षा की स्थितियां बहुत बेहतरीन है, पढ़ाई में बहुत मन लगेगा। और अगर मेडिकल स्टूडेंट हैं या लॉ के फील्ड में काम करते हैं वहाँ पर, या लॉ स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा लाभ देखने को मिलने वाला है। अधिक मात्रा में आपकी हेल्थ पर प्रभाव पड़ेगा और हेल्थ में भी खास करके जो शुगर इत्यादि के पेशेंट हैं उनको दिक्कत होने वाली है। आ, बहुत आलस आएगा आपको, आलस से बचना है आपको। हालांकि आपके आ, कुछ गलत बातें लोगों की चुभ, लोगों को आपकी बातें चुभ जाएं तो लोगों के साथ थोड़े संबंध खराब हो सकते हैं, जो अच्छे दोस्त हैं उनके साथ में भी बिगड़ सकती है। आपको थोड़ा सा घबराहट भी हो सकती है, बेचैनी भी हो सकती है, ओवर थिंकिंग भी हो सकती है। आपके मैरिज के योग ज़्यादा नहीं दिख रहे हैं, इसलिए मैरिज को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित और परेशान नजर आएंगे। इस महीने बहुत प्रयास करने पर भी आपकी मैरिज नहीं हो पाई या मैरिज फिक्स हो गई है तो उसमें भी बहुत ज़्यादा बाधाएं आने लगें, ऐसी स्थिति भी देखने को मिल सकती है। केतु की स्थितियां विशेष रूप से आपके लिए लाभकारी रहेंगी। केतु आपको धन लाभ की स्थिति भी दिलाएंगे और अचानक से आपके प्रमोशन या करियर में वृद्धि के योग भी बना रहे हैं। आपके दशमेश बुध बनते हैं और बुध का गोचर जो परिवर्तन होगा तो 20 फरवरी से आपकी किस्मत चमका देंगे। अगर आप मीडिया के फील्ड में हैं या फिर स्क्रिप्ट राइटिंग के फील्ड में हैं या फिर आप वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं तो वहाँ पर आपको विशेष धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है या फिर बहुत बड़ी आ, कोई अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, कोई बड़ा अवसर मिलने वाला है जो आपकी किस्मत बदल दे, ऐसी स्थिति है। कई बड़ा मंच आपको मिल जाए, कोई सिनेमा इत्यादि से संबंधित कोई बड़ा शो आपको मिल जाए तो अच्छी स्थिति बन रही है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, आपकी शिक्षा की स्थिति सामान्य है। आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ के बारे में जरूर देखिए जा करके, वहाँ पर दूसरे चैनल पर आपको जब लव rashifal मिला है उसमें। स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एटीट्यूड ईगो ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से लोगों के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। प्रॉपर्टी परचेस कर सकते हैं, वाहन या मकान का शुभ योग बन रहा है और बिना जिम जाए तो आप बहुत परेशान हो जाएंगे। तो आप जितना ज़्यादा अगर मेहनत नहीं करेंगे तो उतना ज़्यादा परेशान रहेंगे, लेकिन जितना मेहनत करेंगे, चाहे वो जिम जा कर के करें चाहे अपने कार्य में मन लगा के करें, तो वहाँ पर आपको विशेष लाभ भी मिलेगा और आपका मन भी शांत रहेगा। नहीं तो ओवर थिंकिंग से परेशान हो जाएंगे अगर आप बैठ के शांति से आलस बगराते हैं तो वहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पर स्थिति आपकी कन्फ्यूजन की भी बन रही है, कई गलत निर्णय लेने की भी बन रही है, लेकिन विशेष सावधानी से संभलने की ज़रूरत है और जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। आपके विवाह के योग भी बन रहे हैं तो विवाह की स्थिति भी आपके लिए प्रबल रूप से है, लेकिन विवाह कहीं जल्दबाजी में तो नहीं हो रहा है और जहां मन नहीं हो रहा है वहां पे विवाह क्यों कर रहे हैं, इस चीज़ में विशेष सोचने की ज़रूरत है आपको। आपके करियर में ऊंचाइयां आपको देखने को मिलेगी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के संबंधित काम देखने को मिलेगा और काम बहुत ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। अगर आप कोई प्रोजेक्ट, सरकारी प्रोजेक्ट प्राप्त करना चाहते थे, कोई टेंडर पास करवा रहे हैं, तो वहाँ पे आसानी से आपको सफलता मिलने वाली है, कोई बड़ा मौका आपको मिल सकता है। अगर होटल से संबंधित काम करते हैं, रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट से संबंधित या फिर स्पा से संबंधित कोई काम करते हैं या कोई मसाज सेंटर चलाते हैं, उसमें आपको विशेष रूप से लाभ देखने को मिलने वाला है। करियर में आपकी विशेष रूप से उपलब्धियां हासिल होने वाली हैं और अगर व्यापार आपका ज्वेलरी से या कपड़ों से संबंधित है तो वहाँ पर विशेष, या फैशन से संबंधित है वहाँ पर विशेष लाभ देखने को मिलने वाला है। टेक्नोलॉजी से संबंधित व्यापार है तो थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन अगर कोई नया व्यापार है तो वहाँ पे दिक्कत आएंगी। पुराने व्यापार में स्थिति थोड़ी सी डाउन रहेंगी लेकिन ठीक रहेंगी। आपका विदेश से संबंधित काम थोड़ा सा अटक सकता है या विदेश से संबंधित थोड़ी बहुत प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। शिक्षा की स्थिति सामान्य है। कुंभ राशि वालों, आपके शिक्षा में अगर आप बहुत ज़्यादा कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो आप परेशान हो जाएंगे, इसलिए कोई बड़ा निर्णय ना लें। अधिक मात्रा में आपकी हेल्थ प्रभावित होगी, मन अशांत रहेगा और हेल्थ बहुत ज़्यादा खराब होगी। नेत्र संबंधित परेशानी, आंखों में सूजन आना, दिक्कत आना या पानी की समस्या, ऐसी कुछ हो सकती है। यौनांगों से संबंधित भी थोड़ी बहुत आपको एलर्जी इत्यादि हो सकती है। अधिक मात्रा में यहाँ पर स्थिति दिख रही है कि आपको बहुत ज़्यादा कार्य डिले होते हुए दिखेंगे और मैरिज भी अगर फिक्स हो गई थी तो वो भी किसी कारण से डिले होगी या फिर उसमें भी अड़चने आने लगेंगी। आपके इंपोर्ट एक्सपोर्ट से संबंधित काम अच्छा देखने को मिलेगा। रिसर्च के फील्ड में या साइंस के फील्ड में साइंटिस्ट हैं, वहाँ पर विशेष उपलब्धि हासिल होने वाली है, तो ये स्थिति है।
अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि आपके लिए किस प्रकार की स्थिति उस क्षेत्र में रहने वाली है जो आप कार्य क्षेत्र में, आपके कार्य क्षेत्र में खास करके प्रॉपर्टी के काम में आपको किस प्रकार से उपलब्धि हासिल होने वाली, किस प्रकार का लाभ देखने को मिलने वाला है, वो स्थिति आपको इसमें विशेष रूप से ध्यान रखना है कि प्रॉपर्टी परचेस आप कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन किसी भी प्रकार से आप मकान बनाने की शुरुआत अभी ना करें, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा समस्याएं आ सकती हैं। किसी को कर्ज नहीं देना है, अगर किसी को कर्ज दे दिया है तो उस वजह उस वजह से उस व्यक्ति से दुश्मनी हो जाएगी। कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य में आपको लाभ देखने को मिलेगा, लेकिन अगर आप वकील जज हैं तब, या कमीशन संबंधित या वहाँ पे दलाल इत्यादि वहाँ पर लाभ देखने को मिलेगा, लेकिन आपका कोर्ट केस चल रहा है उसमें आपको परेशानी ही परेशानी देखने को मिलने वाली है। आपके खिलाफ षड्यंत्र भी लोग बहुत करेंगे, लेकिन अगर विदेश से संबंधित काम है तो वहाँ पर आपको लाभ भी देखने को मिलने वाला है। और अगर आप सरकारी जॉब के लिए प्रयासरत हैं और सरकारी जॉब भी आपकी अच्छे अधिकारी रैंक की है या आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें कुछ अच्छी स्थिति या सफलता के योग बन रहे हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, शिक्षा की स्थितियां बहुत ख़राब रहेंगी, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा एंजाइटी और कन्फ्यूजन और नेगेटिविटी से परेशान हो सकते हैं। अधिक मात्रा में यहाँ पर स्थिति दिख रही है कि आपकी हेल्थ भी प्रभावित होगी और जोड़ों के दर्द इत्यादि की शिकायत जल्दी होने वाली है, बहुत ज़्यादा होने वाली है। हालांकि आप मेहनत बहुत करेंगे और मेहनत से बहुत कुछ प्राप्त भी करने वाले हैं, लेकिन लोगों का सपोर्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा, वो एक परेशानी रहेगी। आपके पार्टनरशिप के व्यापार में भी तनाव की स्थिति बन सकती है, वहाँ पर भी उथल-पुथल की स्थिति बन सकती है। अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट हैं, सीए इत्यादि हैं, तो आपको बहुत सारी तैयारियां करनी हैं, तैयारी से अपना काम करना है, वहाँ पर आपको बहुत लाभ देखने को मिलेगा। और अगर आप सिनेमा से संबंधित या फिर सिनेमा डायरेक्टर इत्यादि हैं, वहाँ पर आपको विशेष लाभ देखने को मिलने वाला है। काम अगर नहीं मिल रहा था तो काम मिलेगा, एक्टर हैं तो काम मिलने वाला है, बेरोजगारी है तो रोजगार मिलने वाला है, तो अच्छी स्थिति यहाँ पर देखी जा सकती है। मंगल की वजह से धन लाभ की अधिक मात्रा में स्थिति बन रही है। अगर आपका कोई जिम इत्यादि है या योगा टीचर आप हैं तो वहाँ पर, या जिम के कोच इत्यादि हैं, स्पोर्ट्स से संबंधित काम करते हैं तो वहाँ पर विशेष लाभ की स्थिति बनने वाली है इस महीने की। विदेश से संबंधित काम आपका अच्छा होने वाला है और विदेश से संबंधित जॉब जैसे आईटी सेक्टर इत्यादि, इसमें विशेष लाभ की प्राप्ति होने वाली है। अगर विदेश में कुछ भी अपने देश से इंपोर्ट एक्सपोर्ट कुछ करते हैं, आपको वहाँ पर लाभ देखने को मिलने वाला है, खास करके एक्सपोर्ट करते हैं तो वहाँ पर लाभ देखने को मिलने वाला है। और आग, अगर आपकी जॉब फ्लाइट से संबंधित है, चाहे वो आप पायलट इत्यादि हैं तो वहाँ पर भी विशेष, या आर्मी फोर्सेस इत्यादि में हैं तो वहाँ पर विशेष लाभ देखने को मिलने जा रहा है। अगर विदेश यात्रा करना चाहते हैं या विदेश जाने में कोई अड़चन आ रही थी तो वो अड़चन समाप्त होगी और विदेश यात्रा आपकी हो पाएगी, तो अच्छी स्थिति यहाँ पर भी आपके लिए देखी जा सकती है।
लेकिन आप एक विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, 13 फरवरी से 25 फरवरी के मध्य में कोई बड़ा निर्णय लेने से बचिएगा। यहाँ पर आपका निर्णय हो सकता है कि गलत हो जाए। तो ये स्थिति रहेगी दोस्तों आपके फरवरी 2024 की राशिफल की। अगर आपको राशिफल पसंद आए इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। हाँ, उपाय करना चाहते हैं तो सबके लिए एक ही उपाय है, सूर्यदेव को जल से अर्घ दीजिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र की एक माला रोजाना करके अपने काम पे लग जाइए। पूरा महीना शुभ बन जाएगा, रोजाना करिएगा। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।